सभी दोस्तों का welcome करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे गुलाब पे। तो दोस्तों, दिन पे दिन गर्मियाँ जो है कि बढ़ रही हैं। तो हमारे जो गुलाब होते हैं, इनको सर्दी पसंद होती है, ना कि गर्मी। तो मई, जून में बहुत गर्मी पड़ेगी। तो अब इनके जो फ्लावर का साइज़ है, वो भी छोटा होने लगा है। तो आप इनको अब इनसे फ्लावरिंग ना लें, क्योंकि अब बहुत ही जो है कि धूप होने लगी है। तो अगर इनसे आप फ्लावर लेंगे तो आपका जो पौधा है वो इतनी गर्मी को नहीं बर्दाश्त कर सकता है। तो ये क्या होगा, हमारा पौधा जो होगा कि वो एक टाइम बाद ख़त्म हो जाएगा। तो हमें ये नहीं करना है, हमें इसको बचा के रखना है नेक्स्ट सीज़न के लिए। तो हमें क्या करने होंगे, हमें इसे अब केमिकल अगर आप खाद दे रहे हैं इसकी मिट्टी में तो वो आपको बंद कर देनी होगी। और हमको इसमें सिर्फ ऑर्गेनिक देना होगा, जैसे कि बर्मी कंपोस्ट को आप पानी में भिगो के रखें और उसको एक दिन बाद उसका लिक्विड पानी जो है कि इसमें डाल दें। वो भी एक गिलास अगर आप ले रहे हैं लिक्विड पानी बर्मी कंपोस्ट का, तो उसमें चार गिलास आप सादा पानी मिला के जब भी प्लांट में दें और इससे फ्लावरिंग हम ना लें। फ्लावरिंग ना लें जो कलियां बनेंगी। तो दोस्तों अभी देखिए, अभी इस पर फ्लावरिंग हो रही है, आप देख सकते हैं। ये मेरे गुलाब का प्लांट है, पहले येलो होता है, उसके बाद फिर ये वाइट हो जाता है। तो दोस्तों सर्दियों में काफ़ी दिनों तक ये प्लांट जो था, ये गुलाब टिका रहता था, पर इस समय ज़्यादा गर्मी हो रही है। फ़िलहाल अभी लॉकडाउन है तो इस वजह से ज़्यादा प्रदूषण नहीं है, प्रदूषण नहीं है ज़्यादा तो मानसून भी जल्दी बन जा रहा है। तो उस कारण हमारे प्लांट पे ज़्यादा असर नहीं पड़े, पर जैसे ही मई जून का टाइम आएगा तो हम इससे फ्लावरिंग बंद करेंगे। फ्लावरिंग बंद करने के लिए दोस्तों हमको एक ही काम करना है, जैसे इसके बड आएंगे, देखिए ऐसे बड आपको दिखा दे रहे हैं, ये देखिए बड है। तो इसको क्या करना, हमको पिंच कर देना है यहाँ से। तो दोस्तों काफ़ी दोस्त ये ख़राब भी लगेगा, पर ये हमारे प्लांट के लिए बहुत अच्छा है। तो हम क्या करेंगे, ऐसे बर्डों को पिंच कर देंगे। देखिए दोस्तों, जैसे कि ये बर्ड है, तो आप देखिए इसको ऐसे करके आपको पिंच कर देना है। तो ये हमारे पौधे के लिए अच्छा रहेगा। और जब बरसात आ जाए तब आपको फिर ये काम रोक देना है। फिर इसको आगे चल के इसकी हमको क्या प्रूनिंग कर देनी है। प्रूनिंग करने के बाद फिर से हमें इससे खाद पानी बहुत अच्छे से देना है। तो फिर से हमारा जैसे ही नवंबर का टाइम आएगा, अक्टूबर का टाइम आएगा, फिर से हमारा गुलाब जो है कि फ्लावरिंग के लिए तैयार हो जाएगा। बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा और काफ़ी बड़े साइज़ के भी आपको गुलाब देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलेंगे आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और अपनी Gardening को एंजॉय कीजिए और घर में रहिए क्योंकि बाहर कोरोना है। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।